नमस्कार दोस्तों, आज कर्किडकम एक है। आज से तीस दिन तक हर एक हिंदू परिवार में लोग रामायण का पाठ करते हैं। तो आप सभी को मेरे शुभकामनाएं। तो आइए हमारा क्लास तो शुरू करेंगे। आज का टॉपिक है संधि। तो हर एक एग्ज़ाम में संधि से रिलेटेड एक प्रश्न हमेशा पूछा जाता है। तो आइए मैं इस वीडियो में संधि पहचानने का एक ट्रिक और संधि किसे कहते हैं, संधि के प्रकार और संधि का कुछ एग्जाम्पल इत्यादि आपको समझाऊंगी। तो आइए मैं Shyla इसी hindi स्टेप्स आप सभी को स्वागत करती हूँ। संधि ज्वाइनिंग नहीं तो कॉल सेंस। अब तो डेफिनेशन देखिए, वर्ण और वर्ण का मेल संधि कहलाता है। वर्ण मीन्स लेटर्स, that is अक्षर। तो यहाँ मैं दो वाक्य लिखी है। तो देखिए, मैं एक विद्या अर्थी हूँ, दूसरा मैं एक विद्यार्थी हूँ। तो आपने देखा विद्या अर्थी को इकट्ठा बोलने पर हमने विद्यार्थी बोला। तो इसके लिए तीन क्रियाएं हुई है यहाँ। पहला क्रिया, पहले शब्द के अंतिम वर्ण और दूसरे शब्द के आरंभिक वर्ण का मेल हो गया। तो first words last letter and second words first letter joined together. Second, शब्द संक्षिप्त हो गया। संक्षिप्त मीन्स ब्रीफ। थर्ड, नया शब्द बन गया। संधि के भेद: एक स्वर संधि, दो व्यंजन संधि, तीन विसर्ग संधि। तो आइए हम पढ़ेंगे स्वर संधि। स्वर में स्वर का मेल होने से जो परिवर्तन होता है वह स्वर संधि कहलाता है। परिवर्तन मीन्स चेंज। स्वर संधि पांच प्रकार के हैं। दीर्घ स्वर संधि, गुण स्वर संधि, वृद्धि स्वर संधि, यण स्वर संधि, अयादि स्वर संधि। दीर्घ स्वर संधि, आइए दीर्घ स्वर संधि पहचानने का ट्रिक भी मैं बताऊंगी। देखो, शब्द में बड़ी मात्रा आती है, ऐसे आ, ई, उ इस तरह का। तो देखिए रूल्स, अ प्लस आ, आ, अ प्लस आ, आ, आ प्लस आ, आ, आ प्लस आ, आ। तो अब देखिए उदाहरण, चर प्लस चर चराचर, अधिक प्लस अंश अधिकांश। तो पहले शब्द के अंतिम वर्ण और दूसरे शब्द के आरंभिक वर्ण का मेल हो गया है यहाँ। तो चर प्लस चर चरा, अधिक प्लस अंश अधिकांश। दूसरा, शुभ प्लस आरंभ शुभारंभ, देव प्लस आलय देवालय। तो यहाँ अ प्लस अ is a. Then Vidya plus आलय विद्यालय, महा प्लस आशय महाशय। तो यहाँ अ प्लस अ is equal to a.
तो यहाँ विद्या प्लस अर्थी विद्यार्थी, यथा प्लस अर्थ यथार्थ, that is a plus I is आ। तो अब E plus E E, E plus E E, E plus E E, E plus E E. E plus E ई, कवि प्लस इंद्र कवींद्र। यहाँ का नियम देखिए, पहले पद के अंतिम शब्द और दूसरे पद के आरंभिक शब्द छोटी की मात्रा में है, तो दोनों मिलकर बड़ी की मात्रा बन गई। ई प्लस ई ई, परि प्लस ईक्षा परीक्षा। यहाँ देखिए पहले पद में छोटी की मात्रा, दूसरे पद में बड़ी की मात्रा, दोनों मिलकर बड़ी की मात्रा बन गई। E plus E that is E, Mahi plus ईश महीश, दोनों बड़ी की मात्रा। ई प्लस ई ई, मही प्लस इंद्र महींद्र, पहले पद बड़ी दूसरे पद छोटी, सो दोनों मिलकर बड़ी की मात्रा बन गई। उ प्लस उ ऊ, उ प्लस उ ऊ, उ प्लस उ ऊ, उ प्लस उ ऊ। उ प्लस उ ऊ, भानु प्लस उदय भानुदय। तो यहाँ देखिए भानु का लास्ट लेटर छोटा ऊ है और उदय का फर्स्ट लेटर छोटा ऊ है, ये दोनों मिलकर बड़ा ऊ बन गया। उ प्लस उ ऊ, भानु प्लस ऊर्जा भानुर्जा। तो यहाँ देखिए भानु का लास्ट लेटर तो छोटा ऊ है, ऊर्जा का फर्स्ट लेटर बड़ा है, दोनों मिलकर बड़ा ऊ बन गया। उ प्लस उ ऊ, वधु प्लस उत्सव वधूत्सव। तो यहाँ देखिए वधु, धू प्लस उ, दोनों मिलकर धू बन गया। उ प्लस उ ऊ, भू प्लस ऊर्जा भूर्जा। यहाँ फर्स्ट पार्ट में ऊ है, सेकंड पार्ट में भी ऊ है, दोनों मिलकर ऊ बन गया। आइए अब जानेंगे गुण संधि का ट्रिक। शब्द में एक मात्रा का प्रयोग करता है। देखिए जब भी हम गुण संधि लिखते हैं तो उसमें एक ही मात्रा का प्रयोग हम करते हैं, that is a नहीं तो ओ। तो देखिए अ प्लस ई ए, अ प्लस ई ए, अ प्लस ई ए, अ प्लस ई ए। अब उदाहरण देखिए, अ प्लस ई ए, सुर प्लस इंद्र सुरेंद्र, उसका रा प्लस इन रे। देखो ये रा प्लस इन तो सुर का रा और इंद्र का इन है, मिलकर रेन बन गया। अब अ प्लस ई ए, महा plus Indra Mahendra, that is ह प्लस इन हेम। अ प्लस ई ए, रमा प्लस ईश रमेश, that is म प्लस ई मे।
अ प्लस ई ए, नर प्लस ईश नरेश, that is रा प्लस ई रे बन गया। अ प्लस उ ओ, आ प्लस उ ओ, आ प्लस उ ओ, आ प्लस उ ओ। तो अब देखिए आ प्लस उ ओ, हित प्लस उपदेश हितोपदेश। सो फर्स्ट पार्ट ता और सेकंड पार्ट उ, दोनों मिलकर ओ बन गए। आ प्लस उ ओ, यथा प्लस उचित यथोचित, था प्लस उ इज थो। अ प्लस उ ओ, महा प्लस ऊर्मी महोर्मी, तो हा प्लस उ हो गया हो। अ प्लस उ ओ, जल प्लस ऊर्मी जलोर्मी, तो ल प्लस उ लो। तो अब वृद्धि स्वर संधि, देखो उसका नियम क्या है, शब्द में दो मात्रा का प्रयोग करता है। तो हम गुण स्वर संधि में एक ही मात्रा का प्रयोग किया था, यहाँ हम दो मात्रा का प्रयोग करता है, that is A and औ। अब वृद्धि संधि का नियम देखिए, अ प्लस ए ऐ, अ प्लस ए ऐ, अ प्लस ओ औ, अ प्लस औ औ, अ प्लस ओ औ, अ प्लस औ औ। अब तो देखिए एग्जाम्पल, अ प्लस ए ऐ, सदा प्लस एव सदैव। तो यहाँ देखिए सदा शब्द का सेकंड पार्ट और एव शब्द का फर्स्ट पार्ट मिलकर दै शब्द बन गया। अ प्लस ऐ ऐ, महा प्लस ऐश्वर्य महेश्वर्य, यहाँ भी ऐसा ही हुआ है। अ प्लस औ औ, परम प्लस औषध परमौषध। सो देखिए म प्लस औ तो मऊ हो गया। तो यहाँ भी हम वृद्धि संधि का प्रयोग किया है। अब तो देखिए यण स्वर संधि, शब्दों में आधा अक्षर का प्रयोग करता है, that is त व र इत्यादि का आधा शब्द तो प्रयोग करता है। ई प्लस आ या, ई प्लस आ या, ई प्लस आ या, ई प्लस आ या। अब उदाहरण देखिए, ई प्लस आ तो या है, तो अति प्लस अधिक अत्यधिक, तो यहाँ ता का आधा बन गया। और ई प्लस आ तो या, देवी प्लस आगमन देव्यागमन, तो देखो वा का आधा हो गया। अब तो देखिए अयादि स्वर संधि, शब्दों में ए आई ओ औ आदि मात्राएं नहीं आती। तो जब भी हम अयादि स्वर संधि लिखते हैं तो उसका अंदर ए आई ओ औ आदि मात्राएं तो नहीं आती है और ज़्यादातर शब्द तो तीन अक्षर वाले होते हैं। तो ए प्लस आ अय, ए प्लस आ आय, ओ प्लस आ अव, औ प्लस आ आव।
तो ए प्लस आ आय, तो ये देखिए यहाँ ने प्लस अन वो तो बन गया नयन, तो मात्रा तो निकाल दिया वहां से। तो ए प्लस आ आय, यहाँ नई प्लस अक that is नायक, यहाँ भी मात्रा निकाला है। ओ प्लस आ अव, तो भो प्लस अन भवन, तो ओ की मात्रा निकाल लिया। औ प्लस आ आव, पौ प्लस अन पावन। तो हो गया संधि का। तो अच्छे तरह से पढ़ लेना, और जो भी अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को इनेबल कीजिए। धन्यवाद।